कौन नंदनी मैं बिजली इस इलाके में मेरा दूद सबसे जाना माना है वो तो दिखी रहा है सुआप सभी का सुआगत है एक और ने वीडियो पे और आज की इस काउंडर में मैं सभी से शेयर करने वाला हूँ तो टॉप 10 ऐसे वेब सेरीस के बारे में जो कि सिर्फ और सिर्फ होई चुए पर एवल एवल है जिसे आप चाहे तो इसली देख सकते हैं फ्री में हॉर्र कॉमेटी सिर्फ और इस सिर्फ की कहानी में दिखाया जाता है एक ऐसे गाओ के बारे में जब बहुत सरे मर्द गायव हो जा रहे होते हैं और गाओवला का कहना यह होता है कि यहाँ पे एक डायन है जो मर्दों को अपने तरव आकरशित करती हैं और जिस वज़े से मर्द गायव हो रहे होते हैं और इसी के साथ एक मिनिस्टर का बेटा भी गायव हो जाता है जो कि अपने दोस्तों के साथ गाओं में घुमने आया था जब भी बैंड पार्टी के साथ बहार जाता हूँ, मेरी बीबी की पतंग क्यों कर जाती है। जब भी बैंड पार्टी के साथ बहार जाता है। आननदपूर मुझिकल खराने के कुछ ऐसे आर्टिस्ट को माना जा रहा है। और ये बता जाता है कि सब कुछ इसलिए हो रहा है क्योंकि उनका दुश्मनी था रुदरव पर मुझिकल खराने के साथ और जिस वज़से ये सालों से चलता रहा है। और इसी के वाएसे उनका मुझिकल खराने के साथ और जाता है। और इसके बाद जो इन्वेस्टिकेशन टीम इन सारे मुझिकल करती है तो इसका एक पैटन समझ में आता है और बताया चाहता है कि सब कुछ लिंक महावरत जो की महा काव्य है उससे लिंक है। जिसके 12 एपिसोर्स है और हर एक एपिसोर्स के डिएशन है आदे घंटे करीब। सिरिस के IMDV रेटिंग है 6.9। नबर 6 पे है एक Crime Drama Series और इस सिरिस के कहानी में दिखाया जाता है डॉक्टर सबरिना जो की एक Emergency Patient का Treatment कर रहे होती है और उस पेशन का नाम भी सबरिना होती है। और Treatment का दोरान वो औरत सबरिना बताती है डॉक्टर सबरिना से कि उसे जिंदा जलाने की कोशिश की गई है। और ये करने वाला एक Politician है जो की एक Land Deal के वज़े से उसे चुप कराना चाहती है। और इसके बाद किस तरह से डॉक्टर सबरिना उस औरत के हक के लिए लड़ती है। क्या उस औरत को नियाय दिला पाएगी यही दिखाये गया इस सिरीज के अंदर। जो कि यह प्लान कर रहे होते हैं बांगादेश के Government का एगेंस्ट अटाक करने के लिए और इसके लिए अलगलग Bomb Blast के लिए तैयारी क्या होता है। और इसे बांगादेश के कुछ Intelligent Agency को पता चल जाता है कि ऐसे Bomb Spot होने वाला है। और इसके बाद किस तरह से अलग-अलग Operation के तहद इन्हें पकड़ने की कोशिश किया जाता है और क्या अंतग उन्हें पकड़ पाएगा और इनके Mission को Fail कर पाएंगे। इस सिरीज के अंदर ये सिरीज है Refugee और जिसके 6 एपिसोड है जिसे आप देख सकते हैं होई चोई पे सिरीज के आइमडिव रेटिंग है 6.9 नमबर 4 पे है एक रोमैंज ड्रामा सिरीज और इस सिरीज की कहानी में दिखा जाता है एक लड़की के बारे में जिसका नाम है मौन्टू जो की बच्पन से एक पाइलेट बनना चाहता है लेकिन एक्चल में वो बढ़ा होकर बन जाता है एक दलाल जो की एक रेड लाइट गालिया और अलग-अलग सिंस है जो कि आप फैमिली के साथ नहीं देख सकते हैं यह सिरीज है मौन्टू पाइलट जिसके दो सिजन्स है और दोनू सिजन्स मिलाके 19 एपिसोर्ट बनते हैं जिसके डिवरेशन है आधे घंटे करीब सिरीज की आइम डिवी डेटिंग है 6.9 नबर 3 पे है एक रोमैंट्स ड्रामा सिरीज और इस सिरीज की कार्णी में दिखा जाता है एक लड़की के बारे में जिसका नाम है सिरिकान्तो जो की बचपन से एक लड़की से प्यार करता था लेकिन इसके बार उसे पता चलता है कि वो लड़की अपना शेहर छोर कर चली गई है और इसके बाद सिरिकान्त बड़ा हो जाता है और एक फैशन डिजनर बन जाता है और अचानक एक लड़की उसके जिंदिगे में आ जाता है जिसका नाम है प्याली और वो पताती है कि वो ही उसकी बचपन की प्यार है लेकिन धीरे-दीरे सिरिकान्त को पता चलता ह कि वो यह लड़की नहीं है कोई और है और इसके पीछे क्या मिस्टरी यह आप जान सकते हैं इस सिरीज के अंदर यह सिरीज है सिरीज है सिरिकानतों जिसके नौए एपिसोड से जिसे आप फ्रेलिये देख सकते हैं MX Player पे सिरीज के हार एक एपिसोड के दूरेशन है आदे गंटे करीब और इस सिरीज की I'm Dave rating है 7.1 नबर तूपे है एक ड्रामा टिवी सिरीज और इस सिरीज की कहाने में दिखाया जाता है एक नए नवेली दुलन के बारे में जिसका नाम है नंदिनी जो कि अपनी इनलोस के यहां शादी करकर आती है और वो बिल्कुल खुश होती है और सब कुछ बिल्कुल ठीक दिक रह होता है लेकिन धीरे-देरे समझ में आता है नंदिनी किसी चीज के लिए हमेशा दुखी रहती है और रोती रहती है और इसके बाद घर की बरी बहु नंदिनी को कमफोर्ट करती है और इसके बाद किस तरह से घर की बरी बहु नंदिनी को सपोर्ट करती है और इसे नियाय दिलाने की कोशिश करते हैं, अलग-अलग कोट के चरी और केसिस के बारे में दिखाया गया है, जो कि घर के रेपूटेशन के पार होती है, और यह बिलकुल आप कनेट कर सकते हैं, आज की दुनिया के ऐसे कई तरह के शिकार होती है, और इसी के बारे में दिखाया गया इस सि 9.9 हमारे आज की स्काउंडन के नमू वन पे है एक क्राइम थ्रिलर ड्रामा सीरीज और इस सेरीज के कहानी फोकस करती है एक मचवारे के गाउ जिसे बताया चाता है गेलपूर और इस पुरे गाउ का कंट्रोल करता है एक पॉलिटिकल लिटर जिसका नाम में डबलू भाई और वो यहां के मचवारों को तरपाता है अपनी आमदाने निकानने के लिए और इस सब कुछ करता है यहां के लोकल पॉलिटेशन से इसे के साथ दिखा जाता है मंदार के बारे में जो डबलू भाई के लिए काम करता है और डबलू भाई जो भी कहता है वो वही करता है औ और यही दिखाये गया इस पूरे सिरीज के अंदर जो की काफी वहतरीन है। यह सिरीज हुइलन सेक्षपियर के मैगबट से लिया गया है यह स्टोरी और यह सिरीज 18 प्लस है। और यह सिरीज का नाम है मंदार जिसके 5 एपिसोड है और हर एक एपिसोड के डियूरेशन है 40 से लेके 50 मिनिट के आसपास। सिरीज के आम डिव राइटिंग है 7.9 तो दोस्तों मैं अब सब्सक्राइब करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आए होगी अगर आपको पसंद आए है तो आप लाइक, शेर, सस्क्राइब जरूर कीजेगा क्योंकि आम इसी तरह का कॉन्टेंट अलगले टापिक्स पर लाते रहेंगे इसी चैनल पर अगर कोई कॉमेंट्स हो, आप जरूर कमेंट्स सेशन बता सकते हैं, आप मिलता हो अगले वीडियो में तब तक अपना ध्यान जरूर रखिएगा, थेंक्यू सब्सक्राइब वाच इन इस वीडियो गाईज, टेक केर, जाहेंग